हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ FREE STOCK MARKET CLASSES इस चैनल को भी अगर आप चाहो तो सब्सक्राइब करके रख सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ आज के दिन का पहला इंपॉर्टेंट वीडियो जरूर देख लेना। रशियन मार्केट तो लिटरली डूब चुका है, जरूर इस वीडियो को देख सकते हो, सारी चीज़ें उसमें कवर कर दिया है। सो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में इस वीडियो का आप लोगों को मिल जाएगा। सो चलिए दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं सुपर ड्रामा से रिलेटेड। यस, मतलब बोलते हैं ना आजकल मतलब मूवीज से ज़्यादा, सिनेमा से ज़्यादा, पिक्चर से ज़्यादा ड्रामा अगर हम लोग को कहीं पे देखने को मिल रहा है तो Stock Market में देखने को यहाँ पे मिल रहा है। बहुत ही ज़बरदस्त सुपर डुपर ड्रामा देखने को यहाँ पे मिला है। एंड ड्रामा मतलब क्या, आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है कि Stock Market में बहुत सारी खबरें आती रहती है, राइट। एंड ऑफिशियल खबर जब आ जाती है ना तब तक उसका इम्पैक्ट खत्म हो जाता है। सो आप सभी लोगों को पता है कि यहाँ पे सबसे ज़्यादा भागदौड़ किस चीज़ की रहती है। यस, ऑफिशियल खबर आने से पहले कौन खबर यहाँ पे दे रहा है एंड किसकी खबर सच हो जाती है, उसके लिए बहुत ज़्यादा कंपटीशन देखने को मिल जाता है। नो डाउट इस भागदौड़ के चक्कर में कभी-कभी क्या हो जाता है कि हम लोग को बाद में वो खबर फेक है करके भी यहाँ पे पता चल जाती है। पर जैसे मैंने आप लोगों को कहा कि ये जितनी भी खबर हम लोग को देखने को सुनने को मिल जाती है, ये रिपोर्ट के जरिए आती है, इसकी कोई एक्यूरेसी हंड्रेड परसेंट नहीं रहती है, चाहे फिर वो कोई भी सोर्स हो, राइट। कोई ना कोई अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, किसी की एक्यूरेसी नाइन्टी है, किसी की नाइन्टी फाइव है, किसी की एटी है, एटी फाइव है, सो कुछ ना कुछ किसी ना किसी की खबर हम लोग को आगे जाके गलत ही साबित होते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाती है। बट प्रॉब्लम कहाँ पे आता है? प्रॉब्लम यहाँ पे ये आ जाता है कि हमें ये नहीं पता होता है कि वो खबर जब वो पेश करते हैं हम लोगों के सामने रिपोर्ट के जरिए, सोर्सेज के जरिए, कि अभी ये खबर सच है या झूठ है। सो डेफिनेटली इसके चलते जो ट्रेडर बहुत ही एग्रेसिवली ट्रेड करते हैं एंड जो बेचारे रिटेल इन्वेस्टर होते हैं, आप सभी लोगों को पता है, उनके पास खबर है हमेशा लास्ट में पहुंच जाती है एंड उनको कुछ ज़्यादा रिटर्न्स मिलते भी नहीं। इनफैक्ट ऐसी खबरों के चलते वो यहाँ पे क्या हो जाते हैं, ट्रैप हो जाते हैं। सो इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ कि ट्रेडिंग करते वक्त बहुत ही संभल कर आप लोगों ने करना चाहिए। अगर आप इन्फॉर्मेशन न्यूज़ बेस्ड ट्रेडिंग करने यहाँ पे जाते हो, क्योंकि न्यूज़ अगर देखा गया तो आप लोगों तक आखिर में यहाँ पे पहुँचा दिया जाता है। जो बड़े-बड़े कंपनीज रहते हैं, फर्म्स रहते हैं, उनके पास पहले ही खबर यहाँ पे आ जाती है। और ऐसा ही कुछ ड्रामा हम लोग को आज के दिन भी यहाँ पे देखने को यहाँ पे मिला है। सो, यहाँ पे कौन-कौन सी कंपनीज है जो कि इस ड्रामे में यहाँ पे शामिल थी एंड इस जो ये चीज़ें हम लोग को देखने को मिली कि पहले खबर आई, ठीक है, जब खबर आई तो डेफिनेटली एक कंपनी से रिलेटेड वो खबर इतनी अच्छी नहीं है एंड इसीलिए वो स्टॉक बीस परसेंट से ज़्यादा गिर गया। Then अभी बाद में जाते जाते वो बता दिया कि नहीं नहीं शायद से ये खबर अभी झूठ साबित हो सकती है, वो तो वापस थोड़ा बहुत हम लोग को हल्की सी रिकवरी देखने को मिली। सो इतना ज़्यादा ड्रामा देखने को यहाँ पे मिला है।
सो डेफिनेटली आप भी पूछोगे सर कौन सी खबर की हम लोग आप, मतलब आप यहाँ पे बात करें, तो डेफिनेटली आपको भी पता चल गया होगा क्योंकि हर एक न्यूज़ चैनल के ऊपर इस खबर को कवर यहाँ पे किया जा चुका था। सो दोस्तों इस जो ड्रामा है इसमें हम लोग को तीन चीज़ें, तीन स्टॉक्स, तीन कंपनीज देखने को मिल रही है। एक कंपनी है जिसका नाम है आर ई सी लिमिटेड, दूसरी कंपनी है पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन लिमिटेड जिसको आप पी एफ सी भी चाहो तो शॉर्ट फॉर्म में यहाँ पे बोल सकते हो, जो कि इसका एन एस सी का कोड है। एंड तीसरी कंपनी है जो कि हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं पावर ग्रिड। यस, जो केस हम लोगों को ये खबर ज़्यादा पॉपुलर होते हुए देखने को मिले वो पावर ग्रिड के ही नाम से देखने को यहाँ पे मिल रही है। एंड बहुत सारे लोगों के वैसे तो रिक्वेस्ट भी यहाँ पे आए थे, सर पावर ग्रिड से रिलेटेड क्या बातें बोली जा रही, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। तो कोई बात नहीं, इस वीडियो में आप लोगों को अभी सारी चीज़ें जो ड्रामा यहाँ पे चल रहा है वो समझ में यहाँ पे आ जाएगा। सो दोस्तों सबसे पहले ये जो तीन कंपनीज मैंने बताई, पावर ग्रिड बताया, पीएफसी बताया एंड आरईसी। थोड़ा सा कंसंट्रेशन चाहिए, अगर आपका कंसंट्रेशन एक सेकंड के लिए भी इधर उधर चला गया आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा। सो ये जो तीन कंपनीज मैंने आप लोगों के सामने दिखाई, ये तीनों कंपनी एक ही टाइप के, यस, ये सरकारी कंपनीज है। एंड दोस्तों आप लोगों को मतलब बोलते हैं ना लोग क्यों डरते हैं सरकारी कंपनी में जाने के लिए, उसका बेस्ट एग्जांपल भी हम लोग यहाँ पे फिलहाल तो देख सकते हैं। सो यहाँ पे देखिए ये तीनों कंपनी सरकारी कंपनी है, ठीक है। सो यहाँ पे, अ, पीएफसी, ये कौन सी कंपनी, पावर फाइनेंस नाम में ही सब कुछ यहाँ पे आ चुका है। सो आप सभी लोगों को पता है दोस्तों पावर से रिलेटेड बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स करने हैं सरकार को, तो इससे रिलेटेड पैसा भी चाहिए, फाइनेंस भी चाहिए, राइट। इस कंपनी के ऊपर अलग-अलग हम लोग को यहाँ पे कर्जे से रिलेटेड, लेंडिंग से रिलेटेड भी बहुत सारी अलग-अलग चीज़ें भी देखने को यहाँ पे मिल जाती है। सो यहाँ पे हो क्या रहा है कि इस कंपनी को यहाँ पे पैसों की ज़रूरत है। अभी इस कंपनी को पैसों की ज़रूरत है तो पैसा आएगा कहाँ से? तो ये जो कंपनी है इसकी एक सब्सिडरी है, सब्सिडरी या फिर आप बोल सकते हो कि आरईसी, आरईसी जो कंपनी है ना, यस, ये इसी की कंपनी है, किसकी, पीएफसी की। मतलब चलो मैं आप लोगों को शेयर होल्डिंग पैटर्न दिखाना चाहूँगा तो आपको थोड़ा बेटर वे में समझ में आ जाएगा। ये देखिए शेयर होल्डिंग पैटर्न में आ गया। ये किसका शेयर होल्डिंग पैटर्न है, आरईसी का। तो आरईसी का ओनर कौन है, तो प्रमोटर के ऊपर मैं क्लिक कर लेता हूँ तो पीएफसी, ये देखिए 52.63 शेयर्स यहाँ पे पीएफसी लेकर बैठा हुआ है। मतलब ये इसकी होल्डिंग कंपनी, ये तो आप लोगों को पता है यहाँ पे चल गया। सो डेफिनेटली जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि पीएफसी के पास ये आरईसी वाली कंपनी है, राइट। एंड ये आरईसी कंपनी क्या करने वाले हैं, बेचना चाहते हैं, बेचना या फिर आप बोल सकते हो दूसरे कंपनी में मर्ज करना चाहते हैं। सो वो कौन से कंपनी में मर्ज करना चाहते हैं, तो उस कंपनी का नाम है पावर ग्रिड। यस, एंड जैसे मैंने कहा ये सरकारी कंपनीज है तो यहाँ से उठाकर वहाँ पे मर्ज कर रहे हैं। बोलिए ऐसी खबरें हम लोग को देखने को यहाँ पे मिली थी। सो, ये जो आरईसी कंपनी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है, जो कि बताया जा रहा है कि पावर ग्रिड में आरईसी एंटर यहाँ पे करेगा, मर्ज हो जाएगा। तो ये जो मर्ज होने वाली कंपनी आरईसी, ये कोई इतनी खास कंपनी नहीं है, बिल्कुल भी खास कंपनी नहीं है। प्लस देखा गया तो इनका बिजनेस पावर ग्रिड से इतना भी मैच नहीं करता है। ये तो सेकंड नेगेटिव न्यूज़, मतलब MERGER का कोई फायदा भी नहीं, सिनर्जी भी नहीं, जो मर्ज होने जा रही है वो कंपनी में भी कोई दम नहीं, राइट। ऐसी चीज़ें हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। प्लस ये जो आरईसी कंपनी है, राइट, पीएफसी ने इसको खरीदा था, राइट, सो उसको भी खुद को कुछ फ़ायदा नहीं हुआ था। ये वाली जो कंपनी अभी इसको पावर ग्रिड में मर्ज करने की बात करें तो ये जो कंपनी के पास आरईसी था, इन्होंने जब खुद खरीदा था इनको खुद को कोई कोई बेनिफिट नहीं मिला। सो अभी ये कंपनी आरईसी किस में जोड़ने जा रहे हैं, पावर ग्रिड में जोड़ने जा रहे हैं। सो इनको कोई भी बेनिफिट नहीं मिलेगा। एंड इसीलिए दोस्तों आप यहाँ पे देखोगे एक ख़राब कंपनी आपकी कंपनी में अननेसेसरीली जुड़ जाएगी तो आप देख सकते हो पाँच दिन का चार्ट पैटर्न जो पावर ग्रिड का स्टॉक है लगभग 240 के आसपास था, वो हम लोग को 188 तक CRASH होते हुए देखने को मिला, इतना ज़ोरदार नीचे गिरा, क्योंकि इसके चलते बहुत सारे नेगेटिविटी अभी इस कंपनी में यहाँ पे आएगी, क्योंकि ये सारी चीज़ें हम लोग को रिपोर्ट के जरिए देखने को मिली थी कि अभी आरईसी मर्ज होने वाला है किसमें, पावर ग्रिड में। और जैसे मैंने आप लोगों को बताया नेगेटिव न्यूज़ क्या है, तो एक सबसे पहले नेगेटिव न्यूज़ कि पावर ग्रिड को क्या करना पड़ेगा, पैसे देने पड़ेंगे। पैसे किसको देने पड़ेंगे, इसका मालिक कौन था, आरईसी का पीएफसी, जो अभी मैंने आप लोगों को बताया ना 52.6% शेयर पीएफसी के पास है, उनको पैसे देने पड़ेंगे। सेकंड, इसके चलते पावर ग्रिड की बैलेंस शीट खराब हो जाएगी। थर्ड, अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों तो डिविडेंड यील्ड की बात करें तो वो खराब यहाँ पे हो जाएगा पावर ग्रिड का। एंड फोर्थ बात करें तो ईपीएस भी खराब हो जाएगा। देन फिफ्थ बात करें जो आरईसी कंपनी पावर ग्रिड में यहाँ पे ऐड हो जाएगी, उसमें मतलब कोई एक्स्ट्रा सिनर्जी नहीं मिलेगा कि चलो बिजनेस बढ़ जाएगा करके, कोई सिनर्जी नहीं। एंड सिक्स्थ अगर हम लोग बात करें तो आरईसी खुद पीएफसी के साथ यहाँ पे गई थी तो उन्होंने वहाँ पे खुद को कोई बेनिफिट नहीं प्रोवाइड किया था। सो ऐसे छः नेगेटिव पॉइंट्स है ऐसी कंपनी आरईसी पावर ग्रिड में ज़बरदस्ती मर्ज करने की न्यूज़ सामने आई थी रिपोर्ट के जरिए। एंड इसीलिए ये स्टॉक आप देख सकते हो यहाँ पे 20% हम लोग को गिरते हुए देखने को यहाँ पे मिला था। पर जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि उसके बाद आप देख रहे हो यहाँ पे नीचे से हम लोग को एक जंप देखने को मिल रही है, लगभग 10% की जंप है। और ये जंप क्यों है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे बाद में सरकार के ओर से हम लोग को एक खबर यहाँ पे देखने को मिली कि ये जो खबर है ये FAKE NEWS है। फेक मतलब हम कह सकते हैं कि उन्होंने बताया कि ऐसा हमारा कोई भी प्रस्ताव नहीं है। ये फाइनेंस मिनिस्टर ने यहाँ पे बात बोल दी और उन्होंने ये भी बात बोल दी कि ऊर्जा मंत्रालय भी, राइट, वो भी यहाँ पे क्या करेंगे, इससे रिलेटेड ऑफिशियल ऐलान यहाँ पे करने वाले हैं। सो इतना बड़ा ड्रामा देखने को मिला कि सबसे पहले ये खबर सामने आ गई कि पावर ग्रिड के साथ आरईसी मर्ज होने वाला है। एंड मर्ज होते ही पावर ग्रिड, मतलब एक खबर आते ही पावर ग्रिड तो दनादन टूटने लग गया, क्योंकि कोई अच्छी कंपनी मर्ज नहीं हो रही थी। एंड अभी बताया जा रहा है कि ऐसा शायद से नहीं होगा करके। अब ये देखना पड़ेगा ये शायद से हकीकत में जाके क्या सच साबित होता है या फिर वापस कोई अलग से कहानी में ट्विस्ट आ जाता है। इसके चलते बहुत सारा ड्रामा हम लोग को देखने को यहाँ पे मिला है। बेसिकली देखा गया तो यहाँ पे ऐसे कंपनीज में मैं कभी मैं मतलब ज़्यादा वीडियोस यहाँ पे नहीं बनाता हूँ, बट स्टिल आज के दिन की अगर हम लोग बात करें तो स्टडी करने के लिए बहुत कुछ चीज़ें हम लोग को सीखने को यहाँ पे मिली, तो इसीलिए यहाँ पे मैंने ये टॉपिक यहाँ पे कवर किया था। सो, जाते जाते ओवरऑल कंक्लूजन तो यही पता चल गया कि पहले खबर आई, देन बाद में पता चला कि ये खबर फेक है करके ऐसी बातें हम लोग को देखने को मिली। एंड इससे रिलेटेड अभी तक हम लोग को ऊर्जा मंत्रालय से कंफर्मेशन भी आना यहाँ पे बाकी है, शायद से अभी आ भी गया होगा, आप एक बार चाहो तो यहाँ पे चेक यहाँ पे कर सकते हो। बट सरकारी कंपनी से रिलेटेड ये इस प्रकार की चीज़ें यहाँ पे सोची जाती है, ये भी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिला है इसके पहले भी अलग अलग चीज़ों में। तो ये एक हमेशा डर हम लोग को यहाँ पे सरकारी कंपनी में इन्वेस्ट करते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाता है। देन अगर अब देखा गया तो ये न्यूज़ अगर सच साबित हुई, फॉर एग्जाम्पल मैं आप लोगों को बोलना चाहूँगा, अगर सच साबित हुई तो पावर ग्रिड के लिए ये खराब न्यूज़ है, राइट। इसीलिए तो पाँच दिन बीस परसेंट यहाँ पे गिरा। एंड अच्छी न्यूज़ किसके लिए? ऑब्वियसली पीएफसी के लिए है, क्योंकि इनको पैसे मिल जाएंगे, राइट। इनको तो पैसों से मतलब है, इसीलिए तो ये आरईसी अपना श-, मतलब कंपनी उनको बेच रहे, मर्ज कर रहे हैं उनमें, राइट। बट अगर यही खबर अगर झूठ साबित हुई, फेक साबित हुई, तो पीएफसी के लिए नेगेटिव न्यूज़ है, राइट। एंड पावर ग्रिड के लिए पॉजिटिव न्यूज़ है। तो ज़रूर आप इसके चलते इन स्टॉक्स के ऊपर फोकस बना के यहाँ पे रख सकते हो। ये कोई इन्वेस्टमेंट वाले स्टॉक है नहीं। अगर आप इनमें चेक भी करोगे इन्वेस्टमेंट, अब मतलब अगर आप पाँच पाँच साल का डेटा देखोगे बीस बीस परसेंट की रिटर्न, एंड वो भी अभी फिलहाल तेज़ी देखने को मिले इसीलिए, राइट। तो ये कोई बड़े इन्वेस्टमेंट वाले स्टॉक तो नज़र इतने नहीं आते। हाँ, ट्रेडिंग के लिए बहुत सारे लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। आप पीएफसी भी देख सकते हो, मैक्सिमम चार्ट पैटर्न बिल्कुल फ्लैट है, राइट। कोई यहाँ पे ये इन्वेस्टमेंट वाले स्टॉक हम लोग को नज़र यहाँ पे नहीं आते, बट स्टिल आप लोगों को ये सारी न्यूज़ खबरें यहाँ पे पता होनी चाहिए। तो इसीलिए ये सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे आसान भाषा में कवर किया। आप देख सकते हैं इस स्टॉक में भी कोई भी एनर्जी नहीं है, सिर्फ स्टडी करने के लिए आप चाहो तो इनको कंसिडर कर सकते हैं। डेफिनेटली यहाँ पे ट्रेडर लोग ये स्विंग का फ़ायदा उठाकर अच्छा खासा पैसा कमाते हैं। अगर आप एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो तो इनके बिजनेसेस में कोई भी दम नहीं है, ये सरकारी कंपनी है, ये आप लोगों को पता है यहाँ पे होना चाहिए। सो आशा करता हूँ पूरा ड्रामा आप लोगों को समझ में यहाँ पे आया होगा। जितना हो सके आसान भाषा में समझाने की कोशिश की है। तो वीडियो चाहे तो आप इसको लाइक एंड शेयर भी कर सकते हो। एंड डीमैट अकाउंट अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में पच्चीस वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, जरूर कमेंट सेक्शन में बता देना। तो हफ्ते भर के अंदर अंदर ये सारे वीडियोस आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।